पहली बार मुझे नहीं पता था कि कौन सा वाला मैं हूँ और कौन सा वाला नहीं हूँ। समय और स्पेस का इक्वेशन अचानक मुझ पर लागू ही नहीं था। ये एक भव्य उथल पुथल थी, लेकिन बेहद खूबसूरत थी। अगर इंसानियत ऐसी समावेशी भावना का अनुभव कर ले तो पक्का हम हर चीज का समाधान ढूंढ सकेंगे। मुझे आमतौर पर एक मिस्टिक या दिव्यदर्शी कहा जाता है, तो इसका क्या मतलब हो सकता है? अगर यहाँ कुछ ऐसा हो जिसे आप नहीं जानते और आप समझ भी नहीं पा रहे हो, तो वह आपके लिए एक रहस्य बन जाता है। और अगर यहाँ कोई ऐसा हो जो ऐसी कई चीजें जानता और समझता हो जिन्हें कई लोग न जानते हैं न समझ पाते हैं, तो वो व्यक्ति एक मिस्टिक बन जाएगा। एक दिन हुआ ऐसा कि दो गायें इंग्लैंड के मैदानों में चर रही थीं। इंग्लैंड की गायें। एक गाय ने दूसरी से पूछा, ये जो मैड काउ बीमारी चली है इस पर तुम्हारी क्या राय है? दूसरी गाय बोली, मुझे इससे कोई मतलब नहीं, मैं तो वैसे भी एक हेलीकॉप्टर हूँ। एक मिस्टिक होना, एक आत्मज्ञानी होना, बस ऐसा ही है। एक गाय को यह एहसास हो जाए कि वो एक गाय है और वो एक प्रसिद्ध गाय बन जाए, पवित्र गाय है ना? क्या ये इतना सरल है? तो आइए मैं आपको अपनी कहानी सुनाता हूँ। यह अहम है और अद्भुत बात है कि टेड पहली बार यहाँ मैसूर में आयोजित हो रहा है, क्योंकि यहीं मेरा जन्म हुआ था और यहीं मैं बड़ा हुआ। जहाँ हम अभी हैं ये जगह वहाँ से ज्यादा दूर नहीं है। तो बचपन में एक बात थी जिसका मुझे एहसास हो गया था कि मैं बिल्कुल पूरी तरह अज्ञानी हूँ, और ऐसा लगता था कि मेरे आसपास हर किसी को लगभग हर चीज पता है और यहाँ मुझे कुछ भी नहीं पता था। तो क्योंकि मुझे कुछ नहीं पता था, इसलिए मुझे हर चीज पर बहुत बहुत ज्यादा ध्यान देना पड़ता था, क्योंकि ऐसा लगता था कि दूसरों को सब पता था और वो किसी भी चीज पर ध्यान दिए बिना खुशी से अपना जीवन बिता सकते थे। मेरी ध्यान देने की क्षमता ऐसी हो गई कि अगर मैं एक पत्ती को भी देखूँ तो मैं वहाँ बैठे-बैठे बस उस पत्ती को घंटों घंटों देख सकता था। अगर मैं अपने बिस्तर पर बैठता तो बस अंधेरे को देखता रहता, और ऐसा मैं पूरी रात कर सकता था। तो ये ध्यान मेरे और मेरे आसपास की हर चीज के बीच एक बिल्कुल अलग तरह की भागीदारी और संवाद लेकर आ गया, चाहे वो जीवित हो या निर्जीव। पर बाकी सब लोग ऐसा लगता था जैसे वो सब जानते हैं और अपना जीवन व्यस्त और मस्त होकर जी रहे थे, पर मैं बस हर छोटी चीज को लगातार घूर रहा था।
और तब मैंने देखा कि मुझे एहसास हुआ कि उनको भी कुछ नहीं पता था। बस इतना था कि उनके अपनी धारणाएँ और विश्वास थे, जिनसे वो खुश थे। ये या तो उनके खुद के थे या किसी और के द्वारा सौंपे गए थे। और वो न केवल ये जानते थे कि यहाँ क्या है, बल्कि वो दूसरी दुनियाओं के बारे में भी जानते थे, भगवान, स्वर्ग और हर चीज़ के बारे में जानते थे। और यहाँ मैं ये समझने के लिए जूझ रहा था कि ये सब क्या है। तो ये मुझे इतना दिलचस्प लगा कि मैं खुद को मैसूर के एक मुख्य मंदिर के बाहर लेकर जाने लगा, क्योंकि मैं वाकई देखना चाहता था कि भगवान से मिलने के बाद, भगवान से बातचीत करने के बाद लोग कैसे हो जाते हैं। तो मैं वहाँ खड़ा होकर मंदिर से बाहर निकलने वाले हर चेहरे को गौर से देखने लगा और आमतौर पर मुझे आसपास की गपशप सुनने को मिली। कभी कभी भारतीय मंदिरों में आपके जूते किसी और के साथ चलते बनते हैं और फिर मैं देखता कि लोग यहाँ सृष्टि और सृष्टिकर्ता दोनों को कोस रहे होते हैं। मैंने हमेशा यह देखा कि रेस्टोरेंट से बाहर निकलते हुए लोगों के चेहरों पर मंदिर से बाहर निकलने वाले लोगों के चेहरों से ज़्यादा खुशी होती थी।
Than people walking out of temples.
भगवान वर्सेस डोसा, और लगता है डोसा जीत जाएगा।
I could not come to terms with this and
मुझे ये बात कुछ समझ नहीं आती थी और इसलिए मैं धीरे धीरे अपने आसपास की हर चीज़ और हर इंसान को लेकर और ज़्यादा शक्की होता चला गया। मैं सामाजिक संरचनाओं, राजनीतिक व्यवस्थाओं, धार्मिक विश्वासों और यहाँ तक कि वैज्ञानिक सिद्धांतों पर भी शक करने लगा था, क्योंकि उनमें से कोई भी मेरे जीवन के अनुभव से मेल नहीं खाती थी। और एक दिन मैं चामुंडी हिल की ओर चल पड़ा। आपको ये जगह ज़रूर देखनी चाहिए। और मैसूर में एक परंपरा है, अगर आपको कुछ करना है तो आप चामुंडी हिल जाते हैं। अगर आपके पास करने के लिए कुछ नहीं है तो भी आप चामुंडी हिल जाते हैं। अगर आप प्यार में पड़ गए तो आप चामुंडी हिल जाते हैं। अगर आपका प्रेम प्रसंग टूट गया तो भी आप चामुंडी हिल जाते हैं। मेरा टूट गया था और मेरे पास करने के लिए कुछ नहीं था तो मैं चामुंडी हिल की ओर जाने लगा। और वहाँ जाकर मैं एक चट्टान पर बैठ गया। मेरे जीवन के उस पल तक मैं हमेशा सोचता था कि ये मैं हूँ और वो कोई और है या कोई और है। पर पहली बार मुझे नहीं पता था कि कौन सा वाला मैं हूँ और कौन सा नहीं। अचानक जो मैं था, वो हर जगह फैला हुआ था। मैं जिस चट्टान पर बैठा था, जिस हवा में मैं सांस ले रहा था, मेरे चारों ओर का माहौल, मैं हर चीज़ में विस्फोट कर गया था। यह सुनने में बिल्कुल पागलपन जैसा लगता है। मुझे ऐसा लगा कि यह 10-15 मिनट तक चला होगा, पर जब मैं अपनी सामान्य चेतना में वापस आया तो मुझे यह पता चला कि साढ़े चार घंटे से मैं वहीं बैठा था। पूरे होश में, आँखें खुली हुई, पर मेरे अनुभव में समय बिल्कुल पलट गया। बड़े होने के बाद पहली बार मेरे जीवन में मेरी आँखों से आँसू बह रहे थे। और मैं बिल्कुल शांत और खुश रहा हूँ, ऐसी कोई परेशानी नहीं थी। लेकिन यहाँ मैं एक बिल्कुल अलग ही तरह के परमानंद में डूबा हुआ था। मेरे शरीर की एक एक कोशिका परमानंद में फूट रही थी। जब मैंने अपना सिर हिलाया और कुछ तार्किक जवाब ढूँढने की कोशिश की कि मेरे साथ क्या हो रहा है,
the only thing that my very smart mind could say Maybe I'm just going off my rocker.
तो मेरा बहुत ही स्मार्ट दिमाग बस यही कह पाया, शायद मैं पागल हो रहा हूँ। ये अनुभव गहराता चला गया और फिर ऐसा बार बार होने लगा। अगर मैं बस बैठता तो जो मेरे लिए बस कुछ पल होते थे, वो दूसरों के लिए कई घंटे होते थे। मुझे लगता बस एक मिनट हुआ है, पर घंटे बीत जाते थे। एक खास दिन था जब मैं एक जगह पर बैठा हुआ था। मैंने वाकई सोचा कि लगभग 25 से 30 मिनट हुए होंगे, लेकिन जब मैं अपनी सामान्य चेतना में आया तो तेरह दिन बीत चुके थे। मैं वहीं का वहीं बैठा था। और भारत ऐसा देश है कि वहाँ भीड़ इकट्ठा हो गई, मेरे गले में मालाएँ थीं, लोग मेरे पैर छूने लगे। कोई जानना चाहता था उनके बिजनेस का क्या होगा, कोई जानना चाहता था उसकी बेटी की शादी कब होगी। वो सारी चीजें जिनसे मुझे नफरत थी वो मेरे आसपास हो रही थीं और मुझे अपने आसपास की भीड़ से बचने के लिए उस जगह से दूर जाना पड़ा। और जैसे जैसे ये अनुभव मेरे अंदर गहराता गया, एक चीज मेरे साथ ये हुई कि हर वो चीज जो मैं मानता था कि मैं हूं, अचानक वो मैं नहीं था। ये हमेशा से मैं था, पर अचानक मैंने पाया कि ये केवल भोजन का एक ढेर है जिसे मैंने खाया है। जो मैंने इकट्ठा किया है वो मेरा हो सकता है, पर कभी मैं नहीं हो सकता। ये सब मेरे मन पर पड़ी छापों का एक बड़ा ढेर था। और ये शरीर और मन मैं नहीं था, बल्कि ये मेरे थे। तो मेरे और मेरे शरीर के बीच, मेरे और मेरे मन के बीच एक दूरी पैदा हो गई। इसकी मदद से मेरे अंदर एक और अनुभव पैदा हुआ।
Experience within me that suddenly the equation of time and space was suddenly not applicable to me.
अचानक समय और स्थान के इक्वेशन मुझ पर लागू नहीं हो रहे थे।
I was seeing that what is
मैं देख पा रहा था कि जो वहाँ है वो यहाँ है और जो यहाँ है वही वहाँ है। भूत, वर्तमान और भविष्य आपस में मिल गए थे।
from past, present and future got mixed up, it was one majestic chaos,
ये एक भव्य उथल-पुथल थी, पर बेहद खूबसूरत थी।
beautiful.
तो मेरा शक्की मन इसे समझ नहीं पा रहा था।
So my skeptical mind not with it was I was starting experiments.
तो मैंने क्या किया कि एक्सपेरिमेंट करने शुरू कर दिए। ये एक्सपेरिमेंट इतने अजीब थे कि न बताना बेहतर है, और उसके नतीजे तो परियों की कहानियों जैसे हैं जिन पर किसी को विश्वास नहीं होगा। पर एक बात थी जो मैं समझ चुका था, वो ये कि ये ब्रह्मांड मानव पर केंद्रित नहीं है और इंसान अपना अनुभव खुद बनाते हैं।
But one thing that I arrived at was that all most people molded by
ज्यादातर लोग समझते हैं कि उनका अनुभव उन परिस्थितियों से तय होता है जिनमें वो रह रहे हैं, पर इंसान का हर अनुभव सौ प्रतिशत हमारे अंदर हम खुद ही बनाते हैं।
but all one hundred percent within.
और मुझे लगता है आजकल बहुत सारे वैज्ञानिक इससे सहमत हैं। और यह एहसास होने के बाद कि अगर सभी अनुभव हमारे अंदर से आते हैं, अगर आपके अनुभव की जड़ आपके अंदर है, अगर आपके अनुभव का स्थान आपके ही अंदर है, जो कि है, तो आप जीवन का कैसा अनुभव पाना चाहेंगे?
If if the basis of your experience is within you, as it is, what kind of experience you have? For
मुझे यकीन है कि आप अपने लिए यही चाहेंगे कि यह बहुत सुखद हो, चाहे आप जो भी कर रहे हों। आप अपने पड़ोसी के लिए क्या चाहते हैं इस पर बहस हो सकती है, लेकिन आप अपने लिए यही चाहेंगे कि आप परम आनंद में रहें।
pleasantness.
जैसे ही मुझे एहसास हुआ कि मेरे अनुभव की जड़ें मेरे ही अंदर हैं, तो मैं चीजों को घूरने के बजाय आँखें बंद करके बैठने लगा।
I things
यह मेरे जीवन में एक आयामी परिवर्तन था, घूरने से लेकर आँखें बंद करके बैठने की तरफ।
this was my life from sitting I got so
मैं इस ह्यूमन सिस्टम से इतना प्रभावित हुआ कि मैं अपनी आँखें खोलना ही नहीं चाहता था।
I wouldn't want to days on end
कई कई दिनों तक मैं बस आँखें बंद करके इसकी हर चीज को देखना चाहता था।
about this one.
और मुझे एक चीज एहसास हुई, वो ये कि अगर मैं एक रोटी का एक टुकड़ा लूँ और उसे सिस्टम में डालूं, तो रोटी का ये टुकड़ा कुछ ही घंटों में मेरा शरीर बन जाता है और फिर मैं इसे मैं के रूप में अनुभव करता हूँ। यह अद्भुत प्रक्रिया जैसे जैसे मैं इसके प्रति ज्यादा से ज्यादा जागरूक होता गया, मैंने देखा कि सृष्टि का स्रोत, इस शरीर को बनाने वाला, इसका निर्माणकर्ता इसके अंदर ही है।
Body, the
जब मैंने यह देख लिया, तब मैं ये देख सकता था कि मैं अपने दिमाग को 24 घंटों में बिल्कुल नया रूप दे सकता हूँ।
Changing myself beyond social upbringing, family situations,
मैं खुद को सामाजिक परवरिश, पारिवारिक परिस्थितियों, यहाँ तक कि अपने अंदर के जेनेटिक गुणों के भी परे ले जा सकता हूँ। मैं देख रहा था कि मैं अपनी हर चीज बदल सकता हूँ और 24 घंटों में मैं एक बिल्कुल अलग व्यक्ति बन सकता हूँ। अगले 24 घंटों में फिर से एक अलग व्यक्ति हो सकता हूँ। मैं एक सचेत स्किज़ोफ्रेनिक की तरह था जो अलग अलग चीजें आजमा रहा था।
On a certain day,
एक दिन की बात है, मैंने फील्ड हॉकी के एक खेल में मेरे बाएँ टखने फ्रैक्चर कर लिए और मैं एक जगह जाकर बैठ गया।
field hockey fractured and I went and sat down
मुझे बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था और तब तक मैं दमे का एक पुराना रोगी बन चुका था और मुझे अस्थमा का बहुत गंभीर दौरा पड़ा और वो दर्द और साथ में सांस न ले पाने में बहुत परेशानी हो रही थी।
excruciating pain. And by then I had also become and I had a very severe bout. And this pain and quite something occurred to me
उस समय मुझे लगा कि अगर इस शरीर को बनाने वाला इसके अंदर है
inside.
तो ऐसा क्यों है कि मैं इसे अंदर से ठीक नहीं कर सकता?
That
और मैं एक दृढ़ संकल्प के साथ बैठ गया, अगर यह सच है तो ये अपने आप ठीक हो जाना चाहिए, नहीं तो मैं बिल्कुल गलत मार्ग पर हूँ।
I sat… I sat down resolved, if I must itself, otherwise I was wrong track.
मैं लगभग एक घंटे से ज्यादा समय तक अपनी आँखें बंद करके बैठा रहा। जब मैंने आँखें खोली तो मेरा अस्थमा हमेशा के लिए जा चुका था और सबसे बढ़कर मेरा टूटा हुआ पैर उस थोड़े से वक्त में बिल्कुल ठीक हो गया था, एक घंटे से थोड़े ज्यादा समय में।
Back again.
इस अनुभव से हौसला पाकर मैंने ऐसे तरीके और सिस्टम बनाने शुरू कर दिए जिनकी मदद से हर इंसान उस बुद्धि और उस क्षमता तक पहुँच सकता है जो इस सिस्टम के अंदर है, जो एक रोटी के टुकड़े को इंसान में बदल देती है।
I started methods and systems this intelligence and this
ये बुद्धि और इंसानी सिस्टम की ये क्षमता जो केवल विचार प्रक्रिया तक सीमित नहीं है, ये हर इंसान में मौजूद है, पर दुर्भाग्य से इसका इस्तेमाल नहीं हो पाता। और मैं ऐसे सिस्टम बनाने लगा जिसका लोग आज इस्तेमाल कर सकें।
today,
भीतरी खुशहाली की इन तकनीकों और तरीकों की मदद से आप अपने भीतरी आयाम को मनचाहा रूप दे सकें। लाखों लोग आज इसका इस्तेमाल कर रहे हैं और इसके लाभ का आनंद ले रहे हैं। पर इसका महत्वपूर्ण पहलू यह है
is that there is
कि इतने ऊँचे स्तर की बुद्धि और क्षमता शरीर के हर मिलीमीटर में, शरीर के हर बिंदु में मौजूद है, न कि सिर्फ विचार प्रक्रिया में।
intelligence and competence every millimeter process.
मानव समाजों ने इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है।
Completely untapped by human societies.
ऐसा करने के तरीके हैं और जब मैं इस प्रक्रिया से गुजरा तो मैंने देखा वो कौन सी चीज़ है जो तय करती है कि क्या मैं हूँ और क्या मैं नहीं हूँ।
There are ways to do this, and as I went through this process, what I saw was, what is determines what is
मैं रोटी का एक टुकड़ा लेकर उसे खुद में बदलने में सक्षम हूँ।
I am capable of taking a piece of bread myself.
अगर मैं शरीर को देखता हूँ तो मुझे यह बस इस धरती का उधार लिया हुआ एक टुकड़ा लगता है, पर यह और वो अलग क्यों है?
If I look at this body, it is just planet borrowed, but why is this separate and this is separate?
तब मैंने पाया कि सिर्फ़ अनुभूतियों या सेंसेशंस के दायरे से यह तय होता है कि क्या मैं हूँ और क्या मैं नहीं हूँ।
That it is just sensation which determines what is me not me.
यहाँ सेंसेशन है तो ये मैं हूँ, और वहाँ मुझे सेंसेशन महसूस नहीं हो रहा तो वो मैं नहीं हूँ।
Here there is is me, there I don't feel
जब मैंने ये देखा, मैंने अपने अंदर सेंसेशन के दायरे को बहुत बहुत करीब से देखा।
As I looked at this boundaries of sensation very, very closely from myself, this was where
यह मेरे जीवन का वो दौर था जब ज़्यादातर समय मैं अपनी आँखें बंद करके ही रहता था। मैंने महसूस किया कि सेंसेशन के दायरों को खींचा या बढ़ाया जा सकता है, या जितना यह अभी है उससे भी छोटा किया जा सकता है।
I realized that the boundary can expanded or even smaller than what it is right now.
यह संभव है कि आप यहाँ बैठे रहें और कुछ भी महसूस ना करें जो अभी यहाँ हो रहा है।
You can sit here and not sleep or you can and expand your boundaries for this whole hall.
कुछ हद तक ये नींद में होता है, या आप यहाँ बैठकर इस पूरे हॉल तक अपने सेंसेशन के दायरे को बढ़ा सकते हैं और जो कुछ भी आपकी सेंसेशन के दायरे के अंदर होता है, आप हमेशा उसे खुद के रूप में अनुभव करेंगे।
And anything that is within the boundaries you will
यहाँ एक ग्लास पानी है और यह मैं नहीं हूँ, यह बिल्कुल साफ है, लेकिन अगर आप इसे पी लें तो आपने इसे अपनी सेंसेशन के दायरे में शामिल कर लिया और अब यह आप में बदल गया।
There is a glass of water here and very clear. You just your sensation you. So if you throw the boundary
तो अगर आप अपने सेंसेशन के दायरे को बाहर फेंक कर और विस्तार दे दें तो आप यहाँ बैठकर इस हॉल के हर इंसान को खुद के रूप में महसूस कर सकते हैं।
expand the you can sit here and experience everybody in hall as yourself. You can
आप इसे और आगे बढ़ाकर पूरे ब्रह्मांड का इस तरह से अनुभव कर सकते हैं जैसे आप अपने शरीर का अनुभव करते हैं।
very scale as like you body.
ये समावेश की भावना अगर ये आप में आ जाए, अगर ये मेरे अंदर आ गई तो अचानक मुझे एहसास हुआ कि प्यार में रहना कोई सिखाई जाने वाली चीज नहीं है।
When this came suddenly realized to be in love, to be is to be in
करुणामय होना कोई आइडिया नहीं है। दूसरे की भावना को समझना कोई गहरा सिद्धांत नहीं है।
very principle. This is the way a human being is made.
इंसान को ऐसा ही बनाया गया है। अगर वो सीमित चीजों से जो कि वो नहीं है अपनी पहचान जोड़कर अपनी चेतना को सीमित ना कर दे तो।
Only he does not constipate limited identification that he is not. If you do not identify
अगर आप ऐसी चीजों से अपनी पहचान न जोड़ें जिन्हें आपने समय के साथ इकट्ठा किया है, जिसमें आपका शरीर और मन भी शामिल है, तो हर इंसान इसमें सक्षम है।
that you accumulated over a period of time, including your body, every of this. When it comes to
अगर बाहरी परिस्थितियों की बात हो तो हम सब अलग अलग सामर्थ्य रखते हैं, पर भीतरी परिस्थितियों के मामले में हम सभी की काबिलियत समान है।
each one of us is differently capable. But when it comes to inner every one of us is capable. No human better endowed than the other when it comes to the realm.
जब भीतरी दुनिया की बात आती है तो कोई भी इंसान किसी दूसरे से ज्यादा काबिल नहीं होता। सिर्फ बाहरी परिस्थितियों में ही हम सभी की काबिलियत अलग अलग होती है।
It's only the external we are all capable.
अगर यह समावेश की भावना मानव जीवन में आ जाए, अगर आप यहाँ बैठकर अपने आसपास के लोगों को खुद के रूप में अनुभव कर पाएं, तो मुझे नहीं लगता कि मुझे आपको कोई अच्छाई सिखानी पड़ेगी।
Enters human life, sit here and experience people around you yourself. I don't think I have to teach you be good.
मुझे नहीं लगता कि मुझे आपको प्रेम सिखाना पड़ेगा।
I don't think I have to teach you love.
मुझे नहीं लगता कि आपको मुझे परवाह करना सिखाना पड़ेगा, क्योंकि इसकी देखभाल करना बहुत ही स्वाभाविक है।
I don't think I have to teach you because caring for this is very, very natural.
यह अस्तित्व की प्रकृति में बहुत गहराई से समाया हुआ है।
This is ingrained the very nature of existence.
तो ये बहुत ज़रूरी है कि ये समावेश की भावना मानवता को छुए। तो यही मेरा जीवन, मेरा काम और मेरा प्रयास बन गया। ऐसे तरीके विकसित करना जिनसे लोग इस समावेश का अनुभव कर सकें।
If this inclusiveness is experienced by humanity, particularly by the leadership, people
अगर मानवता इस इंक्लूसिवनेस का अनुभव करती है, विशेष रूप से लीडर्स, यानी जिनके पास पावर है, दुनिया में कई तरह की जिम्मेदारियाँ हैं, तो निश्चित रूप से हम हर चीज का समाधान ढूंढ सकते हैं, क्योंकि आज हम लोगों की एक पीढ़ी के रूप में यह बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि पहली बार इस धरती पर हम हर इंसानी समस्या को सुलझाने में सक्षम हैं। पोषण, स्वास्थ्य, शिक्षा, पर्यावरण, आप चाहे जो कहें, हम सबको बदलने में सक्षम हैं। पहली बार हमारे पास जरूरी संसाधन हैं, क्षमता है और तकनीकें हैं। पर क्या हम इसे करेंगे? ये बस इस बात से तय होगा कि हमारे जीवन का अनुभव कितना समावेशी है। अगर आप यहाँ खड़े होकर इस धरती को खुद के रूप में अनुभव करें तो मुझे नहीं लगता कि आपको ये बताना पड़ेगा कि इसका ख्याल रखें। हर इंसान अपनी पूरी क्षमता से इसे करेगा। लेकिन अगर हमारे अंदर ये इंक्लूसिवनेस नहीं होगी तो हम जो कर सकते हैं वो नहीं करेंगे। अपने जीवन में अगर हम वो नहीं करते जो हम नहीं कर सकते तो कोई समस्या नहीं है, पर अगर हम वो नहीं करते जो हम कर सकते हैं तो हम एक ट्रेजेडी हैं।
My hope and my work is just to see.
मेरी आशा और मेरा काम बस ये देखना है कि हमारी पीढ़ी के लोग ऐसी ट्रेजेडी न बने, यानी हम जो कर सकते हैं वो हम जरूर करें। और इस वक्त हम जो कर सकते हैं वो सौ साल पहले की क्षमताओं की तुलना में बहुत जबरदस्त रूप से अलग है, बहुत जबरदस्त रूप से अलग। पर जिस चीज की कमी है वो है एक समावेशी चेतना, जीवन का एक समावेशी अनुभव। अगर हम इसे लीडरशिप में और लोगों में लेकर आते हैं, सिर्फ तभी हम ऐसे समाधान खोज पाएंगे जो सभी के लिए मायने रखेंगे। नहीं तो हम बस यही करते रहेंगे, समाधान के नाम पर हम ज्यादा से ज्यादा समस्याएं खड़ी करते रहेंगे। अगर हम सच में ऐसे समाधान चाहते हैं जो सभी के लिए मायने रखें, तो मानवता को पूर्ण समावेश का अनुभव होना जरूरी है, और यह संभव है। बहुत बहुत धन्यवाद।